हेलो गाइस वेलकम टू आवर चैनल वेलकम इन सर्च में ओल इन वन दुनिया आपका आपके के चैनल में स्वागत हैं जी तो आज हम बात करेंगे यूपी पी से स्टाफ नर्स रिक्यूटमेट के बारे में जी हां तो इस विकेंसे के बारे में और लाश्ट डेट इसकी कल है तो आज हम इसके बारे में बताएंगे अगर आप भी अप्लाई करना चाहते हो तो आप आज या कल तक जो इनके ओफिशिल वेबसाइट है वहां जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं जी तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट और आपको बताते हैं आज की वेकेंसे याद ए सेवा आयोग उतरपरदेश पब्लिक सर्विस कमिशन द्वादा वेकेंसी अनौस की गई है 2240 पदों के लिए जिसमें पुरुष और महिला केटर्गराइज किया गए अलग-अलग पोस्ट के लिए पहले ये पोस्ट थी 21 सितंबर तक आप इसे बढ़ा कर दिया है 29 सितंब तो इसमें टोटल है 2240 जिसमें से 171 पद है वो फिमेल स्टाफ के लिए है और 29 पद है फिमेल स्टाफ के लिए एज की बात करें तो इसमें जो एज 21 से 35 साल तक दे गई है और बाकी कुछ दिलेक्सिशन है अकोर्डिंग टू गोर्वर्मेंट जूल इसके साथ साथ है एजुकि différentes इसमें प्लश्टो पास होना चाहिए दग्स्टेशन होना चाहिए आपके पास काउंसिल का यूपी काउंसिल का जो मेडिकल काउंसिल है यह नर्स एंड मिडवाइफ काउंसिल का और इसके साथ डिप्लोमा होना चाहिए जी एनम का यह भी सी की डिगरी होने चाहिए नर्सिंग में कि फीस की बात करें तो इसमें जो फीस है वो जनल के लिए 125 और ओबीस के लिए 125 सेम है से के लिए 65 एक्सर्विसमें के लिए 65 है जबकि जनल ओबीसी और इसमें इसमें के लिए 125 पैटरन क्या से दाएगा प्री लिम्स एक्जाम का जनल में 30 कोश्टन जनल हिंगे 30 कोश्टन हिंदी के 20 नर्सिंग के 120 और टोटल कोश्टिंग के 170 और जो डूरेशन दिया जाएगा आपको दो घंटे का दिया जाएगा जी तो यह थी बैसिक बाकि जो भ आप जाकर च्ट्राइब कर सकते हो बिफोर अप्लाई कि तो और उसके साथ यहां पर यह दिया गया है जी से आप यहां पे च्ट्राइब कर सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म का लिंख और नोटिफिकेशन लिंग और वेब्शाइट का लिंग आपको वीडियो की आट में डि ने लग लग बनाए गया है और इसमें जो सेलरी है पेस के लगे सो से लेक्र लग बग 35,000 और सेलरी से में दोनों की विकेंसी यहां पर किटरगराईज की गई है 172,9 और यहां पर qualification check करके आप apply कर सकते हैं और यह से ही यह इनके official website है यहाँ पर आरके भी आप check out कर सकते हैं यहाँ पर click करके notification में जी तो यह थी basic detail vacancy से related hope so यह video आपके लिए informative रही होगी अगर आपको यह video अच्छी लगी तो like को share कर सकते हैं प्लस अगर कुछ point miss हुआ है तो आप हमें comment करके बता सकते हैं आज के लिए इतना ही था thank you for watching